नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं प्लास्टिक के सामान का होलसेल बिजनेस कैसे शुरू करें। आज हमारे घरों में बहुत से प्लास्टिक के सामान उपयोग में आते हैं, जैसे plastic products, plastic food containers, plastic jug, plastic mug, पाटला, plastic dustbin plastic dustbin, plastic kitchen basket आदि। इनकी डिमांड सदा बाहर रहती है और इनकी डिमांड अच्छी है, इसलिए बहुत सी कंपनियाँ जो प्लास्टिक के आइटम बनाती हैं वो ये सारा सामान आपको दे सकती हैं। और बहुत से छोटे छोटे लोकल बिजनेस भी हैं जो प्लास्टिक के आइटम से बना रहे हैं, जैसे अच्छे पैसे कमा रहे हैं, क्योंकि बिजनेस ऐसे हैं जिनको अपने बजट के हिसाब से शुरू कर सकते हैं। जैसे थोड़े से पैसे से या कम पैसे से ये बिजनेस शुरू किया जा सकता है, ज़्यादा पैसा हो तो बड़ा बिजनेस किया जा सकता है। इस आर्टिकल में हम आपको plastic item wholesale business Hindi में बताएंगे कि आप प्लास्टिक का बिजनेस कैसे शुरू कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्लास्टिक के सामान का होलसेल बिजनेस क्या है। जी हाँ दोस्तों, जब किसी बड़ी सिटी की मार्केट में सस्ते रेट में प्लास्टिक खरीद कर अपने एरिया के अंदर रिटेल में बेचना होता है, इसे बिजनेस कहते हैं। इस बिजनेस के अंदर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती और थोड़े से पैसे के अंदर ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, plastic item बिजनेस के लिए ज़रूरी चीज़ें क्या-क्या हैं। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जिस चीज़ की आवश्यकता बिजनेस में पड़ती है वो उसके आकार के ऊपर निर्भर करती है, क्योंकि ये बिजनेस घर से शुरू कर सकते हैं जो ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये बिजनेस बड़े लेवल पर आप शुरू कर सकते हैं और यदि इस बिजनेस को आप बड़े लेवल पर शुरू करते हैं तो आपको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है, शॉप की ज़रूरत होती है, गोडाउन की ज़रूरत होती है, बिजली पानी की सुविधा की ज़रूरत होती है, अन्य साधनों की ज़रूरत होती है और जीएसटी नंबर भी लेने पड़ते हैं। अब बात करते हैं प्लास्टिक का बिजनेस आइटम का बिजनेस करने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ता है। देखिए दोस्तों, बिजनेस के अंदर इन्वेस्टमेंट करना ज़मीन के ऊपर निर्भर करता है। यदि आप ज़मीन खरीद कर इन्वेस्टमेंट करना, दु, दुकान बना कर के ये बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, और यदि आप किराए की दुकान लेकर के ये बिजनेस शुरू करते हैं तो आपको थोड़े में ही शुरू किया जा सकता है। ये बिजनेस आपका लगभग पचास हज़ार से एक लाख रुपए में आराम से शुरू किया जा सकता है।
जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं प्लास्टिक के सामान का होलसेल बिजनेस करने के लिए। इसके लिए अगर ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत पड़ती है तो इसके अंदर बहुत बड़ी दुकान बनानी पड़ती है, मगर मैं कहूँगा आप थोड़े से शुरू कीजिए और ये बिज़नेस आपका चल निकलेगा। बात करते हैं कि इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। तो आपको आईडी प्रूफ की ज़रूरत होती है, यानी Aadhaar card, PAN card, voter card की ज़रूरत होती है। एड्रेस प्रूफ की ज़रूरत होती है, इसके लिए ration card, electric bill, water bill दे सकते हैं आप। और बैंक अकाउंट विद पासबुक आपको ज़रूरत होती है। Photograph, ID, email ID, phone number और, और भी छोटे-छोटे कई डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं कि इस बिज़नेस को करने के लिए आपको और डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए। तो इस बिज़नेस का आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है, पैन कार्ड लेना होता है, जीएसटी नंबर लेना होता है और ये बिज़नेस आप शुरू कर सकते हैं। इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको टॉप मार्केट हैं, उनके बारे में मैं बता देता हूँ कि इसके लिए टॉप मार्केट हैं सदर बाज़ार, गांधीनगर, आज़ाद मंडी और गाजीपुर मंडी। इनमें आप सामान खरीद करके ला कर भी बेच सकते हैं। बात करते हैं प्रॉफिट की, तो profit margin in plastic item wholesale business में आप जाएं तो 50 से 60% से ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन मिलता है और इस हिसाब से इस बिज़नेस के अंदर अच्छे अच्छे पैसे कमा सकते हैं आप। आपको अच्छी शॉप मिल जाए तो अच्छे रेट पर सामान बिक जाता है और अच्छे पैसे कमा सकते हैं। ये थी जानकारी आज की प्लास्टिक वेयर बिजनेस को कैसे किया जा सकता है इस बारे में। आशा है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी है तो हमारी चैनल dosathitv को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आता है सारे दोस्तों में शेयर कीजिएगा, क्योंकि बिजनेस हर किसी को करना ज़रूरी होता है और बिजनेस के आइडिया हर एक के ध्यान में नहीं होते। तो आपका एक शेयर किसी को करना उसके भाग्य का निर्माण कर सकता है, इसलिए ज़रूर दोस्तों में शेयर कीजिएगा। नमस्कार।